Hey students, what's up? Hope you all are well. My name is Mukesh Jindal and you're watching Graphite Chemistry Classes. तो बच्चों आज हम बात करेंगे एंटी मार्कोनिकोव रूल के ट्रिक के बारे में। सबसे पहले बच्चों जो ANTIMARKOVNIKOV'S RULE है इसके नेम्स कितने होते हैं बच्चों? एंटी मार्कोनिकोव रूल को एक तो बोला जाता है पर ऑक्साइड इफेक्ट, इसको क्या बोला जाता है? पर ऑक्साइड इफेक्ट भी बोला जाता है क्योंकि हम इसमें परऑक्साइड यूज करते हैं, ठीक है। और इसको बोला जाता है खराश इफेक्ट। खराश क्यों बोला जाता है? क्योंकि साइंटिस्ट जो था उसका नेम क्या था? खराश, तो उसने अपने नेम के अकॉर्डिंग इसको बनाया था, या फिर इसको बोला जाता है ANTIMARKOVNIKOV'S RULE भी बोला जाता है। तो बच्चों चलिए बात करते हैं सबसे पहले ANTIMARKOVNIKOV'S RULE के बारे में। ANTIMARKOVNIKOV'S RULE में क्या बोला गया है, ये मार्कोनिकोव रूल से बिल्कुल अपोजिट है, जैसे हम बोल सकते हैं। इसमें हम क्या लेते हैं, अनसिमेट्रिकल एल्कीन लेते हैं। अनसिमेट्रिकल एल्कीन में हम एच बी आर डालते हैं, हेलोजन एसिड डालते हैं। यहाँ पे जो हेलोजन एसिड है वो सिर्फ एच बी आर ही डालना होता है। वो क्यों डालना होता है एच बी आर? क्योंकि एच बी आर जो होता है वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन देता है दोनों स्टेप्स में, ठीक है। तो इसलिए यही सिर्फ सूटेबल रिएजेंट होता है इसमें। तो एच बी आर ही डालना है, एच सी एल डालोगे या कोई और डालोगे वो एंटी मार्कोनिकोव रिएक्शन नहीं देगा, वो ऑटोमेटिकली मार्कोनिकोव रूल बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। देखिए अनसिमेट्रिकल एल्कीन हमने ले लिया, इसमें हमने एच बी आर डाल दिया, ठीक है। एच बी आर में बच्चों जो पॉजिटिव पार्ट होता है वो एच का होता है और नेगेटिव पार्ट होता है वो बी आर का होता है, ठीक है। तो अब एंटी मार्कोनिकोव रूल क्या कहता है कि जब भी हम किसी अनसिमेट्रिकल एल्कीन में हेलोजन एसिड डालेंगे, कौन सा, एच बी आर ओनली, ठीक है। तो in the presence of peroxide, in the presence of peroxide, बच्चों यहाँ पे परऑक्साइड कौन सा ले सकते हो आप? यहाँ पे बेंजोइल परऑक्साइड भी ले सकते हो, आप यहाँ पे बेंजोइल परऑक्साइड भी ले सकते हो, हाइड्रोजन परऑक्साइड भी ले सकते हो, ठीक है, एच टू ओ टू। तो कोई सा भी परऑक्साइड आप ले सकते हो। तो जैसे ही आप अनसिमेट्रिकल एल्कीन में एच बी आर डालोगे in the presence of peroxide, वो बेंजोइल परऑक्साइड भी हो सकता है, वो हाइड्रोजन परऑक्साइड भी हो सकता है। तो जो नेगेटिव पार्ट होगा बच्चों वो किस डबली बॉन्डेड कार्बन के ऊपर अटैक करेगा? वो नेगेटिव पार्ट उस डबली बॉन्डेड कार्बन के ऊपर अटैक करेगा जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन होंगे, मोर हाइड्रोजन होंगे, हाईएस्ट हाइड्रोजन होंगे। तो देखिए ये जो बी आर नेगेटिव है, अब ये दोनों डबली बॉन्डेड कार्बन है, अब ये किसमें, किसके ऊपर अटैक करेगा? जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन है, इस कार्बन के ऊपर अटैक करेगा। और जो पॉजिटिव पार्ट है ये किसके ऊपर अटैक करेगा? जिसके पास कम हाइड्रोजन है। अब मार्कोनिकोव में हमने क्या देखा था? मार्कोनिकोव में हमने ये देखिए, ये देखा था कि जो नेगेटिव पार्ट है वो किसके ऊपर अटैक करता था? जिसके पास कम होते थे हाइड्रोजन, ये देखो, है ना। अब यहाँ पे क्या है, नेगेटिव पार्ट उसके ऊपर अटैक करेगा जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन होंगे डबली बॉन्डेड के पास। तो बी आर नेगेटिव यहाँ पे लगेगा और एच पॉजिटिव यहाँ पे लगेगा, तो हमारे पास ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा ब्रोमोप्रोपेन, ठीक है।
तो बच्चों इसको याद करने के लिए, इस रिएक्शन को याद करने के लिए हमने एक ट्रिक बनाई है। ट्रिक क्या है? नत्थू हवा हवाई, नत्थू हवा हवाई, N H H, first letter ले लो, एन एच एच, नत्थू हवा हवाई। एन का मतलब है negative part of halogen acid, ठीक है, negative part of halogen acid. H का मतलब है हाईएस्ट और एच का मतलब है हाइड्रोजन। जो negative part of halogen acid है वो किसके, किस कार्बन के ऊपर अटैक करेगा? डबली बॉन्डेड कार्बन, जिस, जिसके पास हाईएस्ट हाइड्रोजन होंगे, ठीक है। तो आप I hope कि सबको समझ आ गई होगी ANTIMARKOVNIKOV'S RULE के बारे में। अच्छा, यहाँ पे मैं एक चीज आपको और क्लियर कर दूं कि जो ANTIMARKOVNIKOV'S RULE होता है बच्चों, ये, ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को फॉलो करता है और ये तभी होता है जब इसमें ये कंडीशंस फॉलो होंगी। कंडीशंस क्या है मैं रिपीट करता हूं। अनसिमेट्रिकल एल्कीन होना चाहिए, एच बी आर ओनली होना चाहिए और परऑक्साइड होना चाहिए। बाई चांस आप परऑक्साइड डालना भूल गए तो ये ऑटोमेटिकली कौन सा रूल बन जाएगा? मार्कोनिकोव्स रूल बन जाएगा। अगर आपने परऑक्साइड डाल रखा है तो एच बी आर डालना भूल गए, एच, एच बी आर की जगह एच सी एल डाल दिया तो भी ये मार्कोनिकोव रूल बन जाएगा। तो बच्चों याद रखना है, अगर एंटी मार्कोनिकोव रूल बनाना है तो एच बी आर और परऑक्साइड दोनों का कॉम्बिनेशन होना बहुत जरूरी है। I hope आपको ये रिएक्शन अच्छी तरह से समझ आई होगी। Thank you very much.